डॉल्फिन को हम अक्सर मछली समझने की भूल कर देते हैं, लेकिन वास्तव में डॉल्फिन एक मछली नहीं है, वह तो एक स्तनधारी प्राणी है। जिस तरह व्हेल एक स्तनधारी प्राणी है, वैसे ही डॉल्फिन भी इसी वर्ग में आती है, क्योंकि ये हमारी तरह गर्म खून वाली होती है, जबकि मछलियाँ ठंडे खून वाली होती हैं। और डॉल्फिन्स गलफड़ों से नहीं बल्कि हमारी तरह फेफड़ों से सांस लेती हैं। वे अंडे देने के बजाय बच्चों को जन्म देती हैं और उन्हें दूध पिलाती हैं। डॉल्फिन को अकेले रहना पसंद नहीं है, यह सामान्यतः समूह में रहना पसंद करती है। इनके एक समूह में 10 से 12 सदस्य होते हैं। हमारे भारत में डॉल्फिन गंगा नदी में पाई जाती है, लेकिन गंगा नदी में मौजूद डॉल्फिन अब विलुप्ति की कगार पर है। डॉल्फिन की एक बड़ी खासियत यह है कि यह कंपन वाली आवाज़ निकालती है, जो किसी भी चीज़ से टकराकर वापस डॉल्फिन के पास आ जाती है। इससे डॉल्फिन को पता चल जाता है कि शिकार कितना बड़ा और कितने करीब है। डॉल्फिन आवाज़ और सीटियों के द्वारा एक दूसरे से बात करती है। आइए जानते हैं डॉल्फिन्स के बारे में कुछ और मज़ेदार बातें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आइए जानते हैं डॉल्फिन से जुड़ी कुछ और मज़ेदार बातें। डॉल्फिन्स के अपने नाम भी होते हैं जिससे वो एक दूसरे को बुलाती हैं। ये शब्दों के बजाय अलग-अलग आवाज़ें होती हैं। डॉल्फिन टेलीफोन पर एक दूसरे से बातचीत कर सकती हैं और पता लगा सकती है कि सामने फ़ोन पर कौन है, जैसे उसका बेटा। फिलहाल पृथ्वी पर डॉल्फिन्स की इकतालीस जीवित प्रजातियां हैं। इनमें से सैंतीस समुद्रों में और चार नदियों में पाई जाती है। जानवरों में सबसे लंबी याददाश्त डॉल्फिन की ही होती है। डॉल्फिन की उम्र पंद्रह साल होती है। कुछ प्रजातियां पचास साल तक भी जिंदा रहती हैं। डॉल्फिन इंसानों से दस गुना ज़्यादा सुन सकती हैं, लेकिन इन्हें खुशबू और बदबू नहीं आती। सबसे छोटी डॉल्फिन चार फीट की और सबसे लंबी डॉल्फिन बत्तीस फीट की है। डॉल्फिन के दांत होते हैं, लेकिन वे भोजन को कभी चबाती नहीं बल्कि सीधे निगल जाती हैं। सबसे छोटी डॉल्फिन चालीस किलो और सब, सबसे बड़ी डॉल्फिन नौ हज़ार किलो की होती है। डॉल्फिन खुद को शीशे में पहचान सकती हैं। अमेरिकी नेवी के पास पचहत्तर प्रशिक्षित की गई डॉल्फिन्स हैं, जो उनकी पानी के अंदर माइंस और दुश्मन तैराकों को ढूंढने में मदद करती हैं। डॉल्फिन एक आंख खोलकर सोती है। डॉल्फिन 36 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से भी तैर सकती है, जबकि इंसान अधिकतम 8.6 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से ही तैर सकता है। मेल डॉल्फिन को बुल्स और फीमेल डॉल्फिन्स को काउज कहा जाता है। पहली दो मुंह वाली डॉल्फिन 2014 में तुर्की की एक बीच पर पाई गई थी। डॉल्फिन और व्हेल जब बहुत ज़्यादा खुश होती हैं तब वो चिल्लाने लगती है। डॉल्फिन अपनी त्वचा की ऊपरी परत को हर दो घंटे में उतार देती है।
ब्रिटिश पानी में जितनी डॉल्फिन मौजूद हैं उन सभी पर इंग्लैंड की महारानी का हक है। डॉल्फिन समुद्र का पानी नहीं पीती क्योंकि ये इन्हें बीमार और यहाँ तक कि मार भी सकता है। डॉल्फिन जो भोजन खाती है उसी से पानी की आपूर्ति कर लेती है। डॉल्फिन पानी में 990 फीट की गहराई तक जा सकती है और पानी से 20 फुट ऊपर तक उछल सकती है, यानी दो मंजिला इमारत के बराबर। यदि आपको डॉल्फिन समुद्र से बाहर बीच पर मिलती है तो उसे वापस पानी में भेजने की कोशिश ना करें, क्योंकि ये ऐसा बीमार होने पर डूबने से बचने के लिए करती हैं। डॉल्फिन का मुख्य भोजन मछली है। डॉल्फिन गर्म खून वाली जीव है। इसे अपने शरीर का तापमान हमेशा 36.6 डिग्री सेल्सियस के आसपास बनाए रखना पड़ता है, इसलिए इसे प्रतिदिन लगभग 30 किलो भोजन की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, ये थी डॉल्फिन्स के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें। तो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।